पढ़ाई के साथ साथ शारीरिक रोप से सशक्त होने की राह में पहला कदम लड़कियों को दी जा रही है सल्फ डिफेंस ट्रेनिंग यानि की आत्म सुरक्षा के गुर सिखाई जा रहे हैं आज विद्याले में कहते हैं कि लड़किया हर शेत्र में हमेशा अवल रहती हैं और आज इनको फिजिकली स्ट्रॉंग बनाने के लिए इनके अंदर आत्मबल जगाने के लिए और किसी भी बादा से लड़ने के लिए इनको दी जा रही है आत्मरक्षा के ट्रेनिंग सल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग और एक समय आएगा जब इनको किसी की भी रक्षा करने के लिए किसी को आवाज देने की जुरूरत नहीं है ये खुद ही अपने आप में सशक्त नारी है शुरू से कहा जाता है कि नारी अबला होती है लेकिन इस चीज का मुहतोड जवाब देते हुए ये बालिकाएं आप देख सकते हैं कितनी ही लगन से और कितने ही शिदत के साथ ये बालिकाएं अपने इंस्ट्रक्टर से पूर्ण ज्यान लेती हुई आप देख सकते हैं इनके चहरे पे वो जोश और वो शक्ती कि किस प्रकार पूरे मन से और ये इनके इंस्ट्रक्टर इनकी प्रिंसिपल भी मौजूद हैं यहाँ पे राज के उच्च विद्यालेट अगरहाकी की बालिकाएं पूरी लगन से पूरी शिदत से सल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग लेती हुई मोटिव पीछे एक ही कि इनको पूर्ण रोप से सशक्त बनाना है चाहे वो पढ़ाई की राह में हो या लड़ाई की राह में हो ताकि फ्यूचर में कभी भी इनको किसी को अवाज लगाने की जूरत ना पड़े हर समस्चा से ये खुद ही लड़ सकें खुद ही सॉल्फ कर सकें हर समस्चा को बहुत ही बढ़िया कदम लड़ से चाट करेंगे चलो वन जाबाज टू चाहिए एक कहने पे गोनो बंच कर देने आप लोगोने चलो पोजिशन पोजिशन का मतलब थोड़ा धुका हुआ चलो चाट करें चलो वन अरे वन पे वापस तू वापस तिक है बहुत ही अच्छा इनिशेट लिया है हर्याना सरकार ने मैं बहुत ही तारीफ मंद रहूँगा और अभार व्यक्त करूँगा माननिया मुख्यमंत्री जी का कि उन्होंने बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा दिया था और बेटियों को स्टॉंग करने के लिए उन्हें मजबूत करने के लिए हर शेत्र में उन्नत करने के लिए बहुत ही सासी कदम उठाई जा रहे हैं विद्याले स्तर पे ही इनको फुली स्ट्रॉंग बनाया जा रहा है ताकि हर शेत्र में जीवन के हर कदम में जीवन के हर पहल पे हर रह में ये लड़कियां नारी शक्ती उभर कर आएं और हर स्तीती को अच्छी तरह सॉल्व कर सकें कोई भी जीवन में परिशानिया आए उनको ये अराम से सॉल्व कर सकें बहुत ही बढ़िया इनका प्रदर्शन और इनकी सीखने की कला देखो में साथ करो लेप से साथ करेंगे जो नारे खो जो लड़कियों को दी जा रही है हर्याना सरकार का एक सरहनिय कदम है आज के इस अराजक्सा से भरे यूग में लड़कियों को अपनी रक्षा के प्रत्वी स्वय में सचेत रहना होगा और इस बात की गंभीरता को हर्याना सरकार ने बड़ी अच्छे तरिक्ये से समझते हुए जिद्यालियों में ही बिना किसी शुल्क के निशुल्क ये ट्रेनिंग जो है इस सरक्षा इस रेनिंग में गड़कियों का भरपूर इनको मोटिबेट करके हुए सरकार के इस कदम को सभलता की अबनी चले कि अबनी बड़कियों का इस के अबनी चले बड़कियों को सबस्कित